पर मैं हूं घनश्याम और जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर एक Notification आज जारी किया गया है दिनांक 16 सितंबर 2022 को rpsc के द्वारा, और ये Notification आपके RAS संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2021 जिसका परिणाम दिनांक 30 अगस्त 2022 को आया है, उसमें जो मुख्य परीक्षा परिणाम में उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं उनके लिए ये दिया गया है। तो अब इन सभी अभ्यर्थियों से जो है डिटेल्ड जो एप्लीकेशन फॉर्म है ऑनलाइन वो भरवाया जा रहा है और इसके साथ साथ जो उनका Service Preference रहेगा वो भी इसमें भरवाया जा रहा है। इसके लिए आप देख सकते हैं कि एक टाइम लिमिट दिया गया है कि दिनांक 19 सितंबर से लेकर के और 3 अक्टूबर तक आप इसे भर सकते हैं। इसका तात्पर्य है कि 3 अक्टूबर के बाद जो है इसके जो भी इंटरव्यूज़ होने हैं उससे जुड़ी हुई जानकारी भी आपको मिल जाएगी। तो अभी के लिए जो दो चीज़ें सामने आती वो ये है कि एक तो RPSC डीएफ DAF भरवा रही है जिससे कि इंटरव्यू को सही समय पर कराया जा सके, और दूसरा जैसे ही इंटरव्यू हो जाते हैं उसी के साथ आपकी अगली वैकेंसी जो आने वाली है उसका भी आपको यहाँ से सीधा सीधा एक इशारा मिल जाएगा कि आपको जल्दी ही एक Notification मिल सकता है जो कि नेक्स्ट वैकेंसी से जुड़ा हो सकता है। यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं जिसमें बताया गया है कि किस तरह से इस बार नॉन टीएसपी और टीएसपी और एनजी सभी के लिए एक ही Service Preference भरवाया जा रहा है। तो वो तो हम जब Service Preference का देखेंगे ऑनलाइन पोर्टल तभी हमको पता चलेगा। बाकी जो पोस्ट हटाई गई थी या फिर जो चेंजेस किए गए हैं शुद्धि पत्र में, ठीक है, उसको हटा दिया गया है, रिमूव कर दिया गया है क्योंकि वो पद है ही नहीं तो उनको रखने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा अलग अलग कैटेगरीज में आप कैसे फॉर्म भर सकते हैं, किस तरह से आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर सकते हैं, सेव करते हुए आगे बढ़ सकते हैं, वो सारी जानकारी इसमें दी गई है। तो साक्षात्कार के लिए ये DAF फॉर्म भरना अनिवार्य है। तो यहाँ से ये तो क्लियर हो गया है कि आपके साक्षात्कार जल्दी होने वाले हैं और यदि आप इस परीक्षा में सफल हैं या फिर आप अगली परीक्षा के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो RAS junction पर आप सभी के लिए जो है करंट अफेयर्स के शानदार नोट्स अवेलेबल हैं और RAS junction application पर ये अवेलेबल है। तो आज ही आप RAS junction application download करके वहां से इन करंट अफेयर्स का लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा RAS junction पे आप सभी के लिए rpsc का एक प्रीवियस ईयर पेपर का Test Series हमने शुरू किया है, जिसमें हमने 2011 से लेकर अब तक के जितने भी पेपर्स हैं उनको एक जगह लाने का प्रयास किया है जो rpsc द्वारा लिए गए हैं, ताकि आप उन परीक्षाओं के पैटर्न को समझ करके अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकें। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा कि किस तरह से प्रेफरेंस रहेगा। एक लिस्ट उन्होंने दी है कि कौन से सीरियल पर कौन सी सर्विस है। इसी लिस्ट के आधार पर जो है आपको अपना Service Preference भरना होगा कि आप पहले प्रायोरिटी किसे देते हैं और दूसरी प्रायोरिटी किसे देते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चूंकि टीएसपी और नॉन टीएसपी, जैसे कि आप यहाँ देख रहे होंगे आप कि जो तहसीलदार सर्विस है, कोऑपरेटिव सर्विस है, तो इसमें टीएसपी अलग से दिया है और नॉर्मल सर्विस भी दी है। तो आपको इन सभी को प्रेफरेंस देना है। तो जो टीएसपी के छात्र हैं उनके लिए विशेषकर बात की जाए, क्योंकि नॉन टीएसपी के लिए तो टीएसपी वाले पद किसी काम के नहीं है, लेकिन जो टीएसपी में है उनको लगभग सभी वरीयता क्रमों को इसमें भरना होगा। इसके अलावा जो एनजीई वाले जो है नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉइज, ठीक है, उन सभी के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टार लगा कर दिया गया, तो स्टार के माध्यम से जो है वो आ, आ, अपना इसमें फॉर्म में फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक जानकारियाँ हैं जो मैंने आपको बताई है और इनके आधार पर आप आगे बढ़ें। अपना जो भी आपको फॉर्म भरना है उसको सावधानी पूर्वक भरें, किसी तरह की कोई गलती ना करें ताकि आगे चलकर आपको दुविधा का सामना नहीं करना पड़े। इसके अलावा जैसा मैंने आपको बताया, करंट अफेयर्स की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो RAS junction पे आप आज ही हमसे जुड़ सकते हैं। ये करंट अफेयर्स बिल्कुल अप टू द मार्क हैं और इनको पढ़ करके आप बहुत कम समय में आपकी इंटरव्यू के लिए जो भी करंट अफेयर्स हैं उनको तैयार कर पाएंगे। अगस्त 31 तक का हमने करंट अपडेट कर दिया है और हर महीने की 15 तारीख को हम पिछले महीने का करंट इसमें अपडेट करते हैं। चलिए इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।